हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं bholi और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। अगर आप रोज़ के वही दाल पालक या आलू पालक खा करके बोर हो चुके हैं तो चलिए आज पालक का कुछ टेस्टी सा नाश्ता और कुछ अलग ट्राई करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने एक कटोरी चावल लिया है और उसी कटोरी से आधा कटोरी मूंग की दाल है और आधा कटोरी यहाँ पर चने की दाल है। तो तीनों को मैंने अच्छे से साफ़ कपड़े में पोंछ लिया है, धो धोया नहीं है इसे। और अब इसे लगभग तीन चार मिनट और अब इसे चार मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे थोड़ा सा मीडियम आंच पर, ताकि अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाए और इसका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। तो आज हम इसे भिगा करके नहीं पीसने वाले हैं, तुरंत ही बना करके इसे हम तैयार कर लेंगे। बहुत ही जल्दी बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो लीजिए अब इसे ठंडा कर लेंगे अच्छे से। तो चलिए गैस को अब बंद कर लेते हैं, चार मिनट हो चुके हैं और इसे ठंडा होने देंगे। और जैसे ही ये ठंडी हो जाए इसे हम बारीक सा पीस लेंगे। तो एकदम फाइन सा पाउडर इसका मैंने तैयार कर लिया है। अब इसे एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। और इसी के साथ ही यहाँ पर मैंने दो कच्चे आलू लिए हैं, इसे ग्रेट कर लेंगे। और एक मीडियम साइज़ का प्याज है, अगर आपके पास उबले हुए आलू हैं तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ मसाले हैं, एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच सौंफ और आधा चम्मच यहाँ पर जीरा है। तीनों को मैंने भून लिया है हल्का सा और इसे क्रश कर लेंगे। अब यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे या डेढ़ छोटा चम्मच, और इसी में कटे हुए पालक डाल देंगे। तो ये लगभग एक बंच पालक है, इसे मैंने धो करके बारीक काट लिया है। अब इसमें दो चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे या स्वाद अनुसार। आधा चम्मच हल्दी का पाउडर है और आधा चम्मच यहाँ पर अजवाइन है, इसे हम हाथ से इस तरह से मसल करके डालेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है, कटी हुई धनिया की पत्ती, दो हरी मिर्च है और एक चम्मच आमचूर का पाउडर है। आमचूर का पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पर चाट का चाट masala भी डाल सकते हैं। अब सारी चीज़ों को हाथ से अच्छे से मैश कर लेंगे और इसका हमें एक सॉफ्ट सा डो लगाना है। तो अभी मैंने इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डाला है। पहले हम इसी तरह से इसे मसल करके इसका डो बना लेंगे और ज़रूरत पड़े तो हम इसमें पानी भी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने अभी तीन चम्मच बेसन डाला है इसमें और अब हल्का हल्का सा पानी डाल करके इसका एकदम सॉफ्ट सा डो लगा करके हमें तैयार करना है। तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो लीजिए इसका डो तैयार हो चुका है। अब हम हाथ में तेल लगाएंगे और इस तरह से इसे शेप देंगे। तो लीजिए इस मैंने इसे बड़े का शेप दिया है। तो इसी तरह से हम सारा नाश्ता तैयार कर लेंगे।
और यहाँ पर मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया है और तेल अब मीडियम गरम हो चुका है। अब इसमें एक एक करके हम ये बड़े डालते जाएंगे और जैसे ही ये नीचे से सिक जाए इसे हम पलट लेंगे और इसे पलट करके हमें दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेना है। तो लीजिए तैयार है हमारा पालक का बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बने हैं ये खाने में। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए इसे, खाने में बहुत ही टेस्टी है और आप इसे हमेशा बना करके खाना चाहेंगे। और इसे किसी भी चटनी के साथ में आप सर्व कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।